Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है On Translating a Tamil Poem by A K Ramanujan. A K Ramanujan का ये जो वर्क है On Translating a Tamil Poem, इस पे आज हमारा थर्ड लेक्चर है। ऑलरेडी जो ये वर्क है टू लेक्चर्स में डिस्कस हो चुका है, उन दोनों का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हमारा थर्ड एंड फाइनल लेक्चर है इस टॉपिक पे। इसकी प्लेलिस्ट भी जो है वो आपको चैनल पे मिल जाएगी एंड सेपरेट जो वीडियोस हैं वो भी मिल जाएंगी। करते हैं अपना आज का third and final lecture start. First video discuss की थी हमने, उसमें कुछ की आर्गूमेंट्स डिस्कस किए थे, हमने एब्स्ट्रैक्ट भी डिस्कस किया था। की आर्गूमेंट्स में एक क्वेश्चन था, what help translator to translate, कि जब एक ट्रांसलेटर जो है वो किसी भी चीज़ को ट्रांसलेट करता है, क्या चीज़ होती है जो उसको हेल्प करती है। मीन्स के ऐसे कौन से स्ट्रक्चर्स हैं, ऐसी कौन सी डिटेल्स हैं, ऐसी कौन सी लिटरेरी डिवाइसेस हैं, ऐसा कौन सा स्ट्रक्चरल पैटर्न है तमिल पोइट्री में, तमिल लिटरेचर में, जो एक ट्रांसलेटर को एक पोएम को ट्रांसलेट करने में हेल्प करता है। अब वो कुछ स्टेप्स हैं जिनसे थ्रू जो है वो एक ट्रांसलेटर अपनी जो एक परफेक्ट ट्रांसलेशन है उसको कर पाता है, या फिर जो एक ट्रांसलेशन है उसका मास्टरपीस वो क्रिएट कर पाता है। कुछ स्टेप्स ऐसे हैं, यूनिवर्सल्स हैं जो कि एक ट्रांसलेटर की हेल्प करते हैं। Then है सिस्टमेटिसिटी, सेकंड जो है वो इसकी हेल्प करते हैं ट्रांसलेटर की। थर्ड है इंटराइज्ड कॉन्टेक्स्ट, फोर्थ है स्ट्रक्चरल मिमिक्री। ये कुछ फोर स्टेप्स हैं जिनके थ्रू एक ट्रांसलेटर जो है वो एक परफेक्ट ट्रांसलेशन कर सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्सेप्ट है यूनिवर्सल का। यूनिवर्सल्स के अंदर जो है वो सिग्निफायर एंड सिग्निफाइड का जो कॉन्सेप्ट है वो डिस्कस किया गया है। सॉसर का अगर आपने वर्क पढ़ा हो जिसमें सिग्निफायर एंड सिग्निफाइड जो कि लैंग्वेज के एलिमेंट्स हैं जो कि किसी भी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये जो दोनों हैं क्रूशियल रोल प्ले करते हैं किसी भी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करने के लिए, किसी भी लैंग्वेज में जो वर्क लिखा होता है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए। और ये हमें बताते हैं कि ये डिफरेंट कल्चर्स में क्या मीनिंग रखते हैं signifier and signified. Like Tamil language में इनका क्या रोल है, इनके मीनिंग्स क्या हैं, एंड अगर हम लोग बात करें इंग्लिश लैंग्वेज में वहाँ पे इनके मीनिंग्स क्या हैं, इनके क्या रोल्स हैं। तो सिग्निफायर एंड सिग्निफाइड के थ्रू जो है वो हम किसी भी चीज़ को, किसी भी कल्चर को जो है वो समझ सकते हैं, और ये जो यूनिवर्सली है एक रोल प्ले कर रहे होते हैं। जैसे कि वॉल्टेयर ने कहा है, we would have to invent them if such universal did not exist, कि अगर ऐसे यूनिवर्सल्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ऐसे सिग्निफायर एंड सिग्निफायर जिसके थ्रू हम लैंग्वेज को अंडरस्टैंड नहीं कर सकते हैं, तो हमें जो है वो उनको इन्वेंट करना चाहिए। सेकंड जो हमारा पॉइंट था वो था सिस्टमेटिसिटी।
क्लासिकल जो तमिल पोइट्री है वो हाईली सिस्टमेटिक है, मीन्स के उसके अंदर जो पोइटिक एलिमेंट्स हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्ट होते हैं अपने मास्टर कोड के साथ। लाइक हर किसी लैंग्वेज का कोई मास्टर कोड होता है, इस तरह तमिल लैंग्वेज का जो मास्टर कोड है वो उससे रिलेटेड हैं, उसके सब अगर हम लोग कोड कह लें या फिर जो छोटी उसकी ब्रांचेज हैं या पोइटिक एलिमेंट्स जो हैं वो अपने मास्टर कोड से इंटरकनेक्ट होते हैं और उसके थ्रू जो है वो हमें मीनिंग मिलता है। फर्दर कहते हैं कि अगर हम एक इंडिविजुअल पोएम को ट्रांसलेट करें, वो तो एक इंडिविजुअल पोएम हो गई, लेकिन अगर उसकी बजाय हम ट्रांसलेट करें क्लस्टर्स ऑफ पोएम को, लाइक हमारे पास बहुत सारी पोएम्स हों, उनको हम जब ट्रांसलेट करेंगे, मीन्स के एक पोएम या फिर टू टू टेन पोएम्स, उनमें जो थीम होगा, उसमें जो मीनिंग होगा, वो एक कल्चर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। लाइक तमिल लिटरेचर को वो पूरा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि वहाँ का कल्चर कैसा है, वहाँ के पीपल कैसे हैं, वहाँ के जो ह्यूमन बींग्स हैं, इंडिविजुअल्स हैं, उन सब का क्या सोसाइटी वहाँ की कैसी है, ई टी सी। मीन्स के क्लस्टर्स ऑफ पोएम जो हैं वो हमें बताती हैं कि किसी भी सोसाइटी का कल्चर क्या है, किसी भी जो कोई कल्चरल नॉर्म्स हैं वो हमें उससे पता चल जाता है। फर्दर ये कि जो इंटरटेक्सचुअलिटी है, मीन्स कि एक टेक्स्ट को हम लोग दूसरे टेक्स्ट के साथ जब मिलाकर पढ़ रहे हैं तो ट्रांसलेटर जो है वो उस रिप्रेजेंट कर सकता है इसके थ्रू अपनी जो कॉन्सेप्चुअल वर्ल्ड है जो कि वो क्रिएट करता है अपनी ट्रांसलेशन में। इंटरराइज्ड कॉन्टेक्स्ट, अब इसमें जो है वो क्लासिकल तमिल पोएम्स को अगेन डिस्कस किया गया है, जिसमें जो है वो कल्चर बहुत ज़्यादा होता है, उस कल्चर को दिखाया जाता है जिसमें वो जो क्लासिकल तमिल पोएम्स हैं वो प्रोड्यूस हुई होती हैं कि किस सोसाइटी को, किस कास्ट सिस्टम को या फिर किस स्पेसिफिक सोसाइटी को वो रिप्रेजेंट कर रही हैं, उस चीज़ को जो है वो क्लासिकल तमिल पोएम्स में इंटराइज जो कॉन्टेक्स्ट है उसमें दिखाया जाता है। अगर किसी भी पोएम को यहाँ पे ये जो पोएम्स होती हैं जिनके अंदर कल्चरल रेफरेंस बहुत ज़्यादा होता है या फिर कल्चरल जो नॉर्म्स हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, उनको अंडरस्टैंड करना है तो सबसे पहले जो उसके बिहाइंड जो इंटरटेक्सचुअल वेब है कमेंट्रीज़ की, ग्रामर्स की, कॉन्टेक्चुअलाइज इनको किया जाता है और जिस तरह से इंटरप्रेट किया जाता है over the time, within the time, उन सब चीज़ों को अंडरस्टैंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या उस चीज़ पे कमेंट्री की गई है, क्या उसके अंदर ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स हैं, क्या उसके अंदर कॉन्टेक्चुअलाइजेशन की गई है। तो किसी भी ट्रांसलेटर के लिए इजी स्टेप नहीं होता है किसी भी पोएम को एक इजी वे में ट्रांसलेट करना और ओरिजिनल से वैसे ही ट्रांसलेट करना कि वो ओरिजिनल का एसेंस दे। फोर्थ पॉइंट है स्ट्रक्चरल मिमिक्री। स्ट्रक्चरल जो मिमिक्री है ये एक इंपॉर्टेंट टास्क होता है एक ट्रांसलेटर के लिए, क्योंकि इसके अंदर इसने एक मिमिक करना होता है यूनिक स्ट्रक्चरल फिगर्स को एक इंडिविजुअल पोएम में। मीन्स कि एक इंडिविजुअल पोएम है हमारे पास, उसका क्या रिलेशनशिप है बाकी पोएम्स के साथ या फिर जो बाकी कल्चरल नॉर्म्स हैं उनके साथ, जो भी कल्चरल कॉन्टेक्स्ट या रेफरेंस या हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट उसका दिया जाता है उसके साथ, रदर देन एक आइसोलेटेड पोएम। मीन्स कि हम उसको आइसोलेटेड पोएम तो देख रहे होते हैं, लेकिन उसका क्या बाकियों के साथ रिलेशन क्या है उस चीज़ को जो है ना वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक राइटर के लिए। फर्दर एक जो ट्रांसलेशन होती है ये इम्पॉसिबल चीज़ है कि उसको जो है वो ओरिजिनल की तरह ही हम ट्रांसलेट कर सकें, लेकिन अगर एक ट्रांसलेटर जो है वो सक्सेसफुल हो जाता है वही चीज़ क्रिएट करने में जो कि ओरिजिनल में एक राइटर ने लिखी थी, तो वो एक सेपरेट क्रिएटिव वर्क बन जाता है। ये थे हमारा आज का लेक्चर जिसके अंदर हमने जो ट्रांसलेटर को क्या चीज़ें हेल्प करती हैं किसी भी चीज़ को ट्रांसलेट करने के लिए उसको डिस्कस किया है। ऑलरेडी जो है वो हम लोग इसको टू लेक्चर्स में जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। आई होप कि अब जो ये वर्क है वो आपको क्लियर हो चुका होगा। बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं वो कमेंट्स में आए हुए हैं, वन बाय वन हम उनको ज़रूर डिस्कस करेंगे, बट थोड़ा टाइम रिक्वायर है उन चीज़ों को डिस्कस करने के लिए। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.